हेलो प्यारे बच्चों, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel maths by Maninder Dhull में। आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का बहुत ही प्यारा टॉपिक, बहुत ही मज़ेदार टॉपिक प्रायिकता। तो सबसे पहले बच्चों देखते हैं कि प्रायिकता कैसे कहते किसे हैं। तो प्रायिकता की डेफिनेशन पहले देखते हैं। देखिए, किसी घटना के होने की संभावना को आंकिक रूप में प्रदर्शित करना ही प्रायिकता होती है। तो पहले लिख देता हूँ, उसके बाद इसका मतलब समझते हैं हम। किसी घटना के होने की संभावना को या का आंकिक रूप आंकिक रूप ही प्रायिकता होती है। ठीक है, तो इसको हम जो प्रायिकता है इसके अर्थ को समझने से पहले थोड़ा सा और इसके बारे में जान लेते हैं, तब बहुत अच्छे से हमारी इसकी डेफिनेशंस क्लियर हो जाएगी। तो सबसे पहले हम इसके सूत्र की तरफ चलते हैं। इसका सूत्र होता है जो हमारे पास, या फॉर्मूला जिसको हम कहते हैं, अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम। देखिए बच्चों, अनुकूल परिणाम क्या होते हैं, जो किस हम इंग्लिश में कहते हैं फेवरेबल केसेस, फेवरेबल केसेस। और सभी संभावित परिणामों को क्या कहते हैं, टोटल केसेस। ठीक है ना, टोटल केसेस। ठीक है, तो फेवरेबल का मतलब क्या होता है, जो किसी चीज़ के फेवर में होते हैं। ठीक है ना, और टोटल का तो मतलब आपको पता ही है कि सभी के सभी जो जो केसेस बन सकते हैं हमारे पास। अनुकूल मतलब फेवर, फेवरेबल केसेस मतलब कि जो किसी भी चीज़ के फेवर में होते हैं। अब देखते हैं, जैसे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि हमारे पास एक बॉक्स है, ठीक है ना, ये आयरन लगा लेते हैं, कोई बर्तन लगा लेते हैं। इसके अंदर हमारे पास तीन तो काली गेंदें हैं, और पाँच हम, चलो दो मान लेते हैं, दो हम लाल गेंदें मान लेते हैं, ठीक है। अब यदि मेरे से पूछे कोई कि लाल गेंद निकलने के कितने चांसेस हैं, कितनी संभावना है कि लाल गेंद निकलेगी, तो बच्चों आपको पता है कि लाल गेंद तो कितनी है हमारे पास, दो है। तो फेवरेबल केसेस का मतलब क्या हुआ, अनुकूल परिणाम कितने हैं लाल गेंद निकलने के, तो लाल गेंद के फेवर में जो है हमारे पास सिर्फ दो ही परिणाम हैं, ठीक है ना। तो ये होते हैं अनुकूल परिणाम। सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित का मतलब क्या, जितने टोटल केसेज हो सकते हैं, तो हमारे पास यहाँ पर कितने हैं, तीन तो ये हैं और दो ये हैं, तो कुल कितनी गेंदों में से ये, ये लाल गेंद निकलेगी, कुल पाँच गेंदों में से निकलेगी। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ जाता है। अब हम चलते हैं कि जो इसका प्रायिकता की जो हमने डेफिनेशंस की थी उसका, उसकी जो एक्सप्लेनेशन है उसकी वो करते हैं। किसी घटना के होने की संभावना, ठीक है ना, संभावना का आंकिक रूप। आंकिक का मतलब क्या होता है, जो हम अंकों में लिखते हैं, मतलब नंबर्स में लिखते हैं, ठीक है ना। संभावना जो उसकी क्या है, पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है उसकी, ठीक है ना। किसी घटना के होने की संभावना मतलब उसकी पॉसिबिलिटी कितने वो मतलब चांसेस हैं उसके, संभावना का मतलब चांस भी ले सकते हैं कि संभावना कितनी है, उसके कितने चांस हैं कि वो चीज़ आ जाएगी हमारे पास। उसको जब हम अंकों में लिखते हैं, किसी घटना को हम जब अंकों में प्रदर्शित करने की कोशिश करते हैं कितने प्रतिशत चांस हो जाएंगे कि वो घटना घटेगी, उसी को हम क्या कहते हैं, प्रायिकता कहते हैं। जैसे यहाँ पर लाल गेंद के होने की प्रायिकता हमसे पूछी गई थी कि लाल गेंद निकलने की प्रायिकता बताइए। इसका मतलब है कि हम लाल गेंद को निकालने की जो हमारे पास संभावना है वो उसको यदि हम अंकों में प्रदर्शित करना चाहिए, अब हमने इसको अंकों में लिख दिया तो ये हमारे पास क्या बन गई, प्रायिकता बन गई है। तो दो बटे पाँच हमारे पास क्या बनी, प्रायिकता। अब प्रायिकता के बारे में एक दो बातें और है जो हमें जाननी होंगी। प्रायिकता का आंसर सदैव, प्रायिकता के अंदर जो उत्तर होगा हमारे पास हमेशा जीरो से के बराबर या जीरो से बड़ा होगा और एक के बराबर या इससे छोटा होगा, छोटा या बराबर हो सकता है एक से, जो पूरे आंसर की बात होती है जीरो से बड़ा या बड़ा या फिर बराबर हो सकता है।
बराबर कब होगा? जब कोई असंभव घटना की हम बात करेंगे, ठीक है ना। असंभव घटना मतलब जैसे कि अब मैंने <clears throat> एक होती है असंभव घटना, मतलब ऐसी कोई घटना जिसको हम संभव ही ना कर पाएँ, ऐसी कोई घटना जिसको हम संभव नहीं कर पाते हैं, ऐसी घटना को असंभव घटना कहा जाता है। जैसे बच्चों मैं आपको, आपने डाई तो खेली ही होगी, जैसे ही अब मेरे पास ये एक डाई है, डाई की सबसे पहले बात करते हैं, ठीक है। एक डाई क्या होती है, पासा जिसको हम हिंदी में कहते हैं। पासे के अंदर क्या होता है, छह सरफेस होते हैं। जैसे अब मेरे पास ये एक पासा है तो इसके छह सरफेस आप देख सकते हो, एक तो टॉप हो गया, एक इसका बॉटम हो गया, दो बॉटम का मतलब जो नीचे है इसके, है ना, तलहटी में दो, और चारों की तरफ ये देखिए एक दो तीन चार, चार इसकी ये सरफेस ऊपर और नीचे मिला करके कितने सरफेस बनते हैं, छः। जैसे यदि मैं इसके ऊपर अंक भी लिख देता हूँ तो एक दो, ठीक है ना, तीन चार पाँच और छः, ठीक है। अब सभी के ऊपर हमने देखिए अंक लिख दिए हैं, तो इस प्रकार से इसके छः सरफेस होते हैं। अब असंभव घटना क्या होगी, यदि इसके पास इसके ऊपर छः लिख, छः तक की हमने संख्या लिख दी, यदि मैं इसको रोल करता हूँ, उछालता हूँ और इसके ऊपर जो अंक आएगा वो सात आ जाएगा, यदि ऐसा कोई कहता है तो वो सात कभी भी नहीं आ सकता, कितनी बार ही उछाल लो आप। तो ऐसी घटना क्या होगी, असंभव घटना। तो असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होगी। और एक होती है श्योर इवेंट, मतलब संभव क्या कहते हैं, श्योर इवेंट, मतलब कि वो जो ऐसी घटनाएँ जिसका जो मतलब हमेशा घटेंगी ही घटेंगी, वो उसको हम क्या कहते हैं, श्योर इवेंट कहा जाता है। मतलब जैसे कि अब मैं कह दूं कि मैंने एक डाई को उछाला है और ये जो डाई आएगी मेरे पास, ठीक है, इसमें से जो नंबर आएगा हमेशा वो छः से कम ही आएगा, ठीक है ना। श्योर इवेंट कहते हैं। तो निश्चित घटना, हिंदी में क्या कहते हैं, निश्चित घटना, ठीक है ना। तो अब मैंने एक डाई उछाली तो छः से कम नंबर ही आया, छः या छः से कम नंबर ही आएगा। तो सभी कोई भी कोई नंबर आ जाए तो वो क्या होगा, ऐसी घटना को श्योर इवेंट या फिर निश्चित घटना कहा जाता है। असंभव को इम्पॉसिबल कहते हैं, इम्पॉसिबल जो संभव ही नहीं है, ठीक है ना। ऐसा संभव नहीं था ना कि सात आ जाएगा डाई के ऊपर, तो इसलिए उसकी प्रायिकता क्या होगी, जीरो। और ये निश्चित था हमारे पास कि एक से मतलब छः से कम संख्याएं ही आएंगी, इसलिए उस ऐसी घटना को हम क्या कहते हैं, श्योर इवेंट या फिर निश्चित घटना। तो ठीक है प्यारे बच्चों, एक छोटी सी बात और हम करते हैं, सभी घटनाओं की प्रायिकताओं का जोड़, सभी घटनाओं की, सभी घटनाओं की प्रायिकता का जोड़, प्रायिकता का जोड़, जोड़ को योग भी कहते हैं हम, जोड़ या योग एक होगा। जैसे देखिए, अब हम बात कर लेते हैं, ये तो हमने थोड़ी सी डाई के बारे में बात की थी, अब हम बात कर लेते हैं डाई का मतलब क्या होता है, पासा। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं सिक्के के बारे में। सिक्का मतलब कॉइन, ठीक है ना। तो कॉइन का आपको पता होगा कि एक जो कॉइन है उसको उछालने पर हेड आएगा या फिर टेल आएगा। हेड का, हेड को क्या कहते हैं, चित, ठीक है ना। और एक होता है हमारे पास पट, या तो हमारे पास हेड आएगा या फिर टेल आएगा, या तो चित आएगा या फिर पट आएगा। तो बच्चों हेड जो हमारे पास आएगा क्या है, कितने चांसेस है, एक ही चांस है। और टोटल चांसेस कितने हमारे पास, हेड और टेल दो चांस बन गए, तो हेड आने की प्रायिकता क्या हो गई हमारे पास, दो, एक बटे दो हो गई। उसी प्रकार से टेल की बात करते हैं तो टेल तो एक ही है हमारे पास, अनुकूल परिणाम कितने हो गए, एक, और टोटल परिणाम कितने हमारे पास, दो। तो इन दोनों को यदि अब मैं जोड़ता हूँ, ठीक है ना, सभी घटनाओं की प्रायिकताओं का जोड़ क्या होगा, एक होगा। इस फॉर्मूले से हमारे पास वन बाय टू ये probability और वन बाय टू ये probability, तो दोनों का जोड़ हमारे पास, दोनों प्रायिकताओं का जोड़ हमारे पास एक होगा। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो बच्चों अब सिक्कों के बारे में थोड़ी सी और डिटेल कर लेते हैं। अब हमने देखा कि एक सिक्का उछालने पर, एक सिक्का उछालने पर हमारे पास क्या हुए, दो परिणाम हुए, एक हुआ हेड और दूसरा हुआ टेल। और दो सिक्के यदि हमें उछालने पड़ जाएं, दो सिक्के उछालने पर प्राप्त परिणाम, देखो भाई जब दो सिक्के अब हम उछालेंगे, हो सकता है दोनों बार क्या आ जाए, हेड आ जाए, हो सकता है कि नहीं हो सकता, हो सकता है ना। हो सकता है पहली बार टेल और दूसरी बार हेड आ जाए, हो सकता है पहली बार हेड और दूसरी बार टेल आ जाए, और हो सकता है दोनों बार ही हमारे पास टेल आ जाए। और तीन बार सिक्के को उछालने पर, अब की बार हम किसकी बात करेंगे, एक सिक्के को हमने तीन बार उछाल दिया, तो हो सकता है प्यारे बच्चों तीनों बार क्या आ जाए, हेड आ जाए, ये पहली बार टेल और दोनों बार फिर हेड आ जाए, हेड आ जाए पहली बार, फिर टेल आ जाए, फिर हेड आ जाए। हो सकता है पहली दोनों बार हेड और बाद में टेल आ जाए। अब क्या है, तीनों बार टेल आ सकती है, पहले हेड फिर दोनों बार टेल, टेल हेड टेल और टेल टेल हेड।
तो बच्चों हमने पहली बार देखा कि एक सिक्के को उछालने पर हमारे पास दो परिणाम आ रहे थे, दूसरी बार जब हमने सिक्के को उछाला तो चार परिणाम आ गए, और तीसरी बार हमने देखा कि आठ परिणाम आ गए। तो बच्चों इसको याद करना बहुत ही आसान है। देखिए किसी भी चीज़ को, जैसे अब ये था पहली बार के केस कितने थे? दो, उसकी पावर एक कर दो तो कितने आ गए? दो केस। दूसरी बार उछाला दो, ठीक है, पहली बार के केस याद रखिए कितने थे? दो। कितनी बार उछाला? दो बार उछाला, तो दो की पावर दो कितना आ जाएगा? चार परिणाम। इसी प्रकार से तीन बार उछाला है, पहली बार में केस दो थे और कितनी बार उछाला है? तीन बार, तो दो की पावर तीन कितना होता है? आठ होता है। और इनको लिखना ही बड़ा आसान है। देखिए कई बार बच्चे तीन वाले में ही ज़्यादा कन्फ्यूज होते हैं, तो इसलिए इसी का तरीका बता रहा हूँ आपको। पहले तीनों बार हेड लिख लीजिए, उसके बाद पहली बार टेल, ठीक है ना, टेल को बदलिए बस, ये टेल है ना इसको बदलिए, ये हमने एक बार पहली बार कर दिया, फिर बीच में कर दिया, फिर बाद में कर दिया, ठीक है ना। उसके बाद जहाँ जहाँ पर हेड था पहली लाइन लिखने के बाद वहाँ वहाँ पर टेल लिख लीजिए आप। जैसे यहाँ पर तीनों बार हेड था तो तीनों जगह पर टेल, ये यहाँ पर टेल था तो यहाँ पर हेड लिख दिया मैंने। इसी प्रकार से जहाँ पर ये दोनों हेड थे तो दोनों को टेल में बदल दिया, हेड को टेल में और टेल को हेड में बदल दीजिए, तो लास्ट वाली लाइन आपके पास ये चार परिणाम फिर आप बाद में आपके पास आ जाएंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, हमने डाई को भी अब देख लेते हैं कि डाई के साथ डाई की बात कर लेते हैं अब, डाई या फिर डाइस, ठीक है, एक ही बात होती है। डाई का मतलब एक डाई है और डाइस का मतलब एक से अधिक डाइयों का होना, ठीक है ना। ये सिंगल है और ये क्या है, डबल में है या प्लूरल है इसका। तो देखिए एक डाई को एक बार उछालने पर, एक पासे को एक बार उछालने पर, एक पासे को एक बार उछालने पर, देखिए एक पासा हो गया हमारे पास, तो तब हमारे पास कितनी घटनाएं होंगी, छः घटनाएं हो सकती हैं, ठीक है ना। एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, पाँच भी आ सकता है या फिर छः आ सकता है। तो कितने परिणाम, कितने परिणाम आ सकते हैं हमारे पास, ठीक है ना। तो सभी संभावित परिणाम है ये हमारे पास, तो, तो क्या होंगे, छः होंगे। एक पासे को दो बार उछालने पर, एक पासे को दो बार उछालने पर, तो एक पासे को दो बार उछालने पर कितने परिणाम होंगे हमारे पास, देखिए छः की पावर एक, क्योंकि पहली बार छः था, ठीक है ना, एक बार में तो छः, अब दो बार उछाला तो छः की पावर कितने हो जाएंगे, दो, तो कितने हो जाएंगे, छत्तीस परिणाम। तो क्या होंगे छत्तीस परिणाम, वो लिख लेते हैं।
हो सकता है प्यारे बच्चों पहली बार में एक आ जाए और दूसरी बार में भी एक ही आए, ठीक है ना। ये पहली डाई है, ये दूसरी डाई है, पहली डाई पे एक और दूसरी डाई पे दो आ जाए। उसी प्रकार से क्या हो सकता है, एक आ सकता है, तीन आ सकता है, पहली डाई पे एक और दूसरी पे तीन, पहली पे एक और दूसरी पे चार, एक पाँच और एक छः, ठीक है ना। अब हो सकता है ऐसे दो आ जाए, दो एक, दो दो, दो तीन, दो चार, दो पाँच और दो छः, ठीक है प्यारे बच्चों। उसी प्रकार से तीन एक, तीन दो, तीन तीन, तीन चार, तीन पाँच और तीन छः। अब चार के साथ हो सकता है सही। इसका मतलब क्या है कि पहली बार हमारे पास चार आएगा पहली डाई पे और दूसरी डाई पे एक आ सकता है, ठीक है ना। तो अब चार तीन चार दो, चार तीन चार चार, चार पाँच और चार छः, फिर पाँच एक, पाँच दो, पाँच तीन, पाँच चार, पाँच पाँच और पाँच छः। और अब छः एक, छः दो, छः तीन, छः चार, छः पाँच और छः छः, ठीक है प्यारे बच्चों। ऐसे ये हमारे पास जो है कितने परिणाम बन गए, छत्तीस परिणाम हो गए हैं हमारे पास, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या किया, एक बार थोड़ा हर उसका क्विक रिवीजन लेते हैं, ठीक है ना। देखिए प्रायिकता क्या होती है, किसी भी घटना के होने की संभावना को हम प्रायिकता कह सकते हैं। इसका फॉर्मूला क्या होता है, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम, फेवरेबल केसेस अपॉन में टोटल केसेस। अब जो है, जो कोई भी प्रायिकता है उसका जो आंसर है, प्रायिकता का जो आंसर है, जो उत्तर आएगा हमारे पास, वो हमेशा जीरो से बड़ा या उसके बराबर होगा और एक से छोटा होगा। यदि कभी भी probability के चैप्टर में आपका आंसर नेगेटिव में आता है, मतलब माइनस में आता है, या फिर दो से बड़ा आता है, ये मतलब एक से बड़ा आता है सॉरी, तो हमारे पास वो आंसर क्या है, गलत है, तो सीधा सा ही आप उसको रिजेक्ट कर सकते हैं। तो असंभव घटना वो होती है जो कभी भी घट नहीं सकती और उसकी प्रायिकता हमारे पास जीरो होगी। श्योर इवेंट या फिर निश्चित घटना जो पक्की हमारे पास घटेगी उसकी प्रायिकता हमारे पास एक होती है। अब हमने सीखा था कि एक सिक्के को यदि हम एक बार उछालते हैं तो हमारे पास चित या पट आता है, मतलब हेड या टेल आएगा। हेड के आने की प्रायिकता भी एक बटे दो होती है और टेल के आने की प्रायिकता भी एक बटे दो होती है, ठीक है ना।
अच्छा, अब हम करते हैं एक सिक्के को यदि हम दो एक बार उछालते हैं तो हेड या टेल आता है, दो बार उछालते हैं तो हमारे पास चार परिणाम बनते हैं, head tail, head head, tail head, head tail और टेल टेल, ठीक है ना। चार परिणाम हमारे पास बनते हैं। कौन कौन से? दोनों बार हेड आ सकता है, पहली बार टेल और हेड, हेड और टेल और टेल टेल। उसी प्रकार से तीन बार एक सिक्के को उछालते हैं तो फिर हमारे पास आठ परिणाम बनते हैं, तीनों बार हेड आ सकता है, पहली बार हम हेड टेल ले लेते हैं, देखो तीनों बार हेड आ सकता है, पहली बार टेल ले लिया, बीच में टेल ले लिया और फिर बाद में टेल ले लिया। उसी प्रकार से तीनों बार टेल ले लिया, पहली बार हेड, फिर बीच में और फिर बाद में हेड को ले लिया। फिर हमने डाई के बारे में बात की थी। डाइस के बारे में हमने क्या बात की थी कि एक से लेकर के हमारे पास छः तक के परिणाम आ सकते हैं, क्योंकि डाई के ऊपर एक से लेकर छः तक के अंक होते हैं। तो छः अंक हम पहली बार में हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि छः परिणाम होते हैं हमारे पास। उसके बाद एक डाई को दो बार उछालने पर हमारे पास क्या है, छत्तीस परिणाम आते हैं। जैसे पहली डाई पे एक आ गया, दूसरी डाई पे भी एक आ सकता है। तो ये क्या जो हम लिख रहे हैं ये क्या है, हमारे पास टोटल केसेस बन रहे हैं। ये क्या बन रहे हैं, टोटल केसेस। ये हमारे पास जैसे ये ये भी हमारे पास क्या है, टोटल केसेस, हेड या चित्त आना, ठीक है ना, हेड या टेल का आना। उसी प्रकार से जो चार परिणाम है ये सभी के सभी हमारे पास क्या टोटल केसेस बन रहे हैं, ठीक है ना। तो एक एक आ सकता है, एक दो, एक तीन, एक चार, एक पाँच, एक छः, मतलब जो पहला अंक है पहली डाई को प्रदर्शित करता है और दूसरा अंक है जो दूसरी डाई को प्रदर्शित कर रहा है। उसी प्रकार से छः छः तक हमारे पास छत्तीस परिणाम बन जाते हैं, क्योंकि छः बारह, छः तीन अठारह, चौबीस, ठीक है ना, तीस और छत्तीस। तो बच्चों एक दो छोटी छोटी बातें और हैं जो अभी हम कर लेते हैं। अभी हमने दो चीज़ों के बारे में अभी सीखा है, एक हमने सीखा है डाई के बारे में और एक हमने सीखा है कॉइन्स के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं कार्ड्स की, जिसको कहते हैं ताश, ठीक है ना, ताश का खेल देखा होगा। तो ताश के बारे में जानने के लिए अब हम सबसे पहले तो आपके साथ बात करते हैं कि कुल पत्ते हमारे पास कितने होते हैं। तो बावन हमारे पास टोटल कार्ड्स होते हैं, मतलब कुल पत्ते, है ना, कुल पत्ते, ठीक है प्यारे बच्चों। अब जो बावन पत्ते हैं वो दो प्रकार के में बंटते हैं हमारे पास, जिसमें से छब्बीस हमारे पास क्या होते हैं, काले रंग के पत्ते होते हैं, और छब्बीस हमारे पास छब्बीस ही हमारे पास लाल रंग के पत्ते होते हैं, ठीक है ना। जो काले रंग के पत्ते हैं हमारे पास, उनमें कौन कौन से आते हैं? उनमें दो प्रकार के ताश आ जाते हैं, एक तो हुक्म और एक होती है चिड़ी, ठीक है ना। और जो लाल रंग के पत्ते हैं उनके अंदर भी दो प्रकार के हमारे पास ताश आ जाते हैं, एक तो पान का रंग जो होता है लाल होता है और एक होती है ईंट, ठीक है ना। तो ये हमारे पास जो है ये दोनों लाल रंग के होते हैं और दोनों काले रंग के होते हैं। अब हर एक जो प्रकार का पत्ता है उसके तेरह तेरह होते हैं, ठीक है ना। तेरह पत्ते हुक्म के होंगे, तेरह चिड़ी के होंगे, तेरह पान के होंगे और तेरह ही हमारे पास ईंट के पत्ते हो जाएंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार से आप सभी के सभी पत्तों के बारे में आपको जानकारी हो गई होगी। वैसे भी आप एक बार कार्ड्स निकाल करके थोड़ा सा यदि आप थोड़ा सा ध्यान देते हैं तो ताशों के बारे में आप अपनी पूरी जानकारी रख सकते हैं, ठीक है ना, बड़े ही आसान है। तो प्यारे बच्चों अब हमारा, अब हम इसके सम्स को डिस्कस करते हैं। अब देखिए बहुत ही आसान तरीके से आप इस सम, इस एक्सरसाइज के सम्स को कर पाएंगे। तो देखते हैं एक बार। देखिए सबसे पहले जो हमारे पास सम है वो क्या कहता है, घटना ई की प्रायिकता प्लस घटना ई नहीं की प्रायिकता डैश है। तो बच्चों हमने अभी डिस्कस किया था कि सभी घटनाओं का जोड़ किसके बराबर होता है, ठीक है ना, एक के बराबर होता है। तो घटना ई की प्रायिकता और घटना ई नहीं की प्रायिकता एक होगी, हमारे पास क्या होगी, एक होगी, ठीक है। उस घटना की प्रायिकता जो घटित नहीं हो सकती डैश है, ऐसी घटना क्या होती है, उस घटना की प्रायिकता जो घटित नहीं हो सकती डैश है, उसकी प्रायिकता पूछा गया है। तो प्रायिकता कितनी होती है ऐसी घटना की, जीरो। ऐसी घटना को हम क्या कहते हैं, असंभव घटना। क्या कहते हैं, असंभव घटना, ठीक है प्यारे बच्चों। उस घटना की प्रायिकता, उस घटना की प्रायिकता जिसका घटित होना निश्चित है डैश है, उस घटना की प्रायिकता आप बताइए हमें कि जिसका जो घटित पक्की होगी, निश्चित होगी, ठीक है ना। एक बार जो हमने अभी किया था, देखिए जो पक्का हमारे पास घटित होगी उसको हम क्या कहते हैं? श्योर इवेंट, मतलब निश्चित घटना कहते हैं। उसकी प्रायिकता कितनी होती है? एक होती है। तो यहाँ पर क्या होगा? एक होगी। और ऐसी घटना क्या कहलाती है? निश्चित घटना। ऐसी घटना को क्या कहते हैं? निश्चित घटना। किसी प्रयोग के सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग क्या होता है? एक होता है। ये यही वाली बात का छोटा रूप है, ये थोड़ा सा बड़ा रूप है, ठीक है ना। किसी घटना की प्रायिकता डैश से बड़ी, हमेशा किससे बड़ी होती है? जीरो से बड़ी होती है, तथा डैश से छोटी हो और या उसके बराबर होती है तो एक से छोटी या बराबर होती है। भाई जो हमने आप बेसिक किया है उससे बाहर कुछ नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर टू को अब फिलहाल हम छोड़ रहे हैं, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। फुटबॉल के खेल का प्रारंभ करते समय यह निर्णय लेने के लिए कि कौन सी टीम पहले बॉल लेगी, इसके लिए सिक्का उछाला उछालना एक न्यायसंगत विधि क्यों माना जाता है? देखिए बच्चों, जब हम सिक्के को उछालेंगे तो दो ही हमारे पास परिणाम आएंगे, या तो हेड आएगा या फिर टेल आएगा। तो दोनों के दोनों जो दोनों के दोनों जो हमारे पास आएंगे परिणाम वो क्या होंगे? समप्रायिक होंगे। मतलब कि हमारे पास ये फेयर चीज़ होगी कि दोनों के दोनों को जो चांसेस हम दे रहे हैं वो अभी हमने देखा था पहले कि हेड आने की प्रायिकता कितनी है? एक बटे दो, और टेल आने की एक बटे दो, मतलब आधे आधे चांस है, दोनों के लिए बराबर बात हो रही है, इसलिए ये न्यायसंगत होगा, ठीक है। अन्याय न्याय कब होगा? जब दोनों के साथ बराबर व्यवहार किया जाए। तो देखिए हेड अब भी बराबर व्यवहार कर रहा है और टेल आ गई तब भी बराबर व्यवहार कर रहा है, इसलिए यह एक न्यायसंगत विधि है, क्योंकि हेड और टेल आने की संभावनाएं बराबर हैं, इसीलिए यह एक न्यायसंगत विधि है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी घटना किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती? तो बच्चों हमने आपके साथ अभी डिस्कस किया था कि जो प्रायिकता का आंसर है वो हमेशा जीरो से और एक के बीच में आता है, इससे जीरो से छोटा नहीं हो सकता और एक से बड़ा नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो अब सबसे पहले हमारा ध्यान जाता है नेगेटिव की तरफ, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। ये आंसर क्यों है? क्योंकि देखिए दो बटे तीन मतलब एक से तो छोटा ही है ना, और यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत, इसके बटे में हम क्या कर सकते हैं? सौ कर सकते हैं, हंड्रेड कर सकते हैं, तो ये भी, और सात बटे जीरो पॉइंट सेवन है तो सेवन अपॉइंट टेन ये आ जाएगा, तो इसलिए ये सभी हमारे पास प्रायिकताएं हैं।
तो अब हम करते हैं आपके साथ क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस, ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर जो फाइव है उसमें क्या कहता है ये, किसी घट यदि पी ई, यदि हमारे पास पी ई है और उसकी जो प्रायिकता हमारे पास जीरो पॉइंट जीरो पाँच दे दी गई है और पी ई नहीं की प्रायिकता हमें ज्ञात करनी है, तो हमें पता है कि सभी प्रायिकताओं का जोड़ हमारे पास किसके बराबर होता है, एक के बराबर होता है, ठीक है ना। सभी प्रायिकताओं का जोड़ किसके बराबर होता है, एक के बराबर होता है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ P E plus P E naught, दोनों का पी ई नोट का मतलब पी ई नहीं, दोनों का जोड़ किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। आपने जो ये बात यहाँ पर भी डिस्कस की थी, घटना ई की प्रायिकता घटना ई नहीं की प्रायिकता एक के बराबर होती है, ठीक है ना। तो P E plus P E naught, दोनों ई नोट का मतलब होता है पी ई नहीं, तो दोनों का जोड़ किसके बराबर होता है, एक के बराबर होता है। और पी ई की वैल्यू क्या दी गई है, जीरो पॉइंट जीरो पाँच plus P E naught, E naught का मतलब पी ई में नहीं है, एक के बराबर। पी ई नहीं की जो वैल्यू है वो क्या होगी, एक माइनस जीरो पॉइंट जीरो पाँच, तो जीरो पॉइंट नौ पाँच इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस। क्वेश्चन नंबर क्या है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है, एक थैले में नींबू की महक वाली मीठी गोलियां हैं, मालिनी बिना थैले में झांके उनमें से एक गोली निकालती है, इसकी क्या प्रायिकता है कि यह निकाली गई गोली संतरे की महक की होगी। देखो भाई <clears throat> क्या कह रही है क्वेश्चन नंबर सिक्स में, देखो एक हमारे पास थैला है कोई भी, ठीक है, ये थैला मान लेते हैं हम, ठीक है, इस प्रकार का कोई, इसके अंदर जो है वो नींबू की महक की गोली है, क्या है, नींबू की महक वाली गोली है। हम महक वाली गोलियों को छोड़ करके हम मान लेते हैं कि ये नींबू ही है, है ना, नींबू है हमारे पास ये। अब देखो बच्चों, जब इसके अंदर नींबू है तो सबसे पहले ऑप्शन में क्या कहता है कि संतरे की महक वाली गोली होगी, है ना, संतरे की महक वाली है, जो निकाली गई गोली है वो किस प्रकार की, संतरे की महक वाली। तो भाई संतरे की महक वाली कैसे हो सकती है जब इसके अंदर नींबू की महक वाली या नींबू ही यदि हम मानते हैं तो संतरा कैसे निकल सकता है। तो ये हमारे पास एक असंभव घटना है, ठीक है ना। और असंभव घटना की प्रायिकता कितनी होती है प्यारे बच्चों, जीरो होती है ना। असंभव घटना है इसलिए इसकी प्रायिकता क्या होगी, जीरो होगी। अगला है नींबू की महक वाली गोलियां। अरे भाई जब इसमें नींबू की महक वालियाँ वाली ही गोलियां हैं तो नींबू की महक वाली गोलियां ही निकलेंगी, इसलिए ये क्या है हमारे पास, निश्चित घटना है। कैसी घटना है, निश्चित घटना। और इसकी प्रायिकता क्या होगी फिर हमारे पास, एक हो जाएगी। ठीक है प्यारे बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ बढ़ते हैं अब हम। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कहते हैं, यह, यह दिया गया है, यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों में से एक समूह में से दो विद्यार्थियों के जन्म, यह दिया हुआ है कि एक विद्यार्थियों, यह दिया हुआ है कि तीन विद्यार्थियों के एक समूह में से दो विद्यार्थियों के जन्म दिन एक ही दिन हो, न होने की प्रायिकता, एक ही दिन जन्मदिन न होने की प्रायिकता, न होने की, न होने की प्रायिकता कितनी दी गई है, zero point nine nine two, zero point नौ नौ दो, ठीक है ना। अब ये पूछ रहा है दो विद्यार्थियों का जन्म एक ही दिन होने की प्रायिकता, मतलब ये क्या हो गया हमारे पास, पी ई हो गई, वो क्या है जीरो पॉइंट नौ नौ दो। पी ई नहीं की प्रायिकता अब हमें क्या है, निकालनी है। तो प्यारे बच्चों हम निकाल लेते हैं, इसको हम यहाँ पर लिख देते हैं, माना दो बच्चों का जन्मदिन एक ही दिन होने की प्रायिकता पी ई नोट होगी, ठीक है ना। या इसको पी ई नोट मान लेते हैं, इसको पी ई मान लेते हैं, ठीक है ना। तो इसकी पी ई ही होगी। तो हमें पता है कि P E plus P E naught दोनों की वैल्यू किसके बराबर होगी, एक की। तो प्यारे बच्चों पी ई तो हमें निकालना है, है ना। यदि हम इसको पी ई घटना मानते हैं तो इसकी वैल्यू हमारे पास क्या है, जीरो पॉइंट नौ नौ दो बराबर एक के होगी। तो पी ई की वैल्यू क्या आएगी, एक माइनस जीरो पॉइंट नौ नौ दो, क्योंकि ये इधर किसका था, प्लस का था, तो इधर आकर के माइनस का हो जाएगा। जीरो पॉइंट जीरो जीरो आठ है हमारे पास, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
तो चलिए बेटा अब हम करते हैं, वैसे एक बात और दोहरा लेते हैं सम को। देखो ये कह रहा था कि एक ही दिन जन्मदिन ना होने की प्रायिकता हमारे पास जीरो पॉइंट नौ नौ दो दिया गया है। अब एक ही दिन उन्हें उनके जन्मदिन होने की प्रायिकता हमें बतानी थी, तो बच्चों केस तो वही हो गया कि पीई और पीई नोट दोनों का जोड़ किसके बराबर होगा, एक के, क्योंकि ये ना होने की प्रायिकता और ये होने की प्रायिकता है, तो दोनों का जोड़ किसके बराबर होगा, एक के, ठीक है ना। कोई भी नाम दे सकते हो, कोई जरूरी नहीं है कि पीई ही आप नाम दोगे, कोई और भी नाम दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों का जोड़ हमने एक के बराबर रख दिया, एक की वैल्यू हमें दी गई थी उसको उधर ले गए, तो हमारे पास एक में से घटने के बाद हमारे पास आंसर आ गया इसका, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट बहुत ही आसान है। एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं। एक थैले में देखिए, एक थैले में तीन लाल, ये हम हमारे पास एक थैला मान लेते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर एट है। अब तीन लाल और पांच काली, पहले पांच काली बना लेते हैं, और कितनी है, तीन लाल गेंदे हैं हमारे पास, ठीक है। तीन लाल और पांच काली गेंदें हैं। एक इन थैलों में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाती है, इसकी प्रायिकता क्या है कि गेंद लाल हो। देखो भाई सबसे पहले लिख लेते हैं काली गेंदें कितनी हैं प्यारे बच्चों, पांच। लाल गेंदें कितनी हैं, तीन। कुल गेंदें कितनी आ गई हमारे पास, कुल गेंदें कितनी आ गई टोटल, टोटल हमारे पास आ गई आठ, ठीक है। तो हम पहले लिखते हैं प्रायिकता का हमारे पास सूत्र है, जो प्रायिकता का फॉर्मूला क्या है हमारे पास, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम। देखो अनुकूल परिणामों की संख्या कितनी है, अनुकूल परिणाम देखो सबसे पहले क्या कहता है पहले पार्ट में, लाल गेंद निकलने की प्रायिकता, लाल गेंद निकलने की प्रायिकता। अब देखो लाल गेंदों के अनुकूल परिणाम कितने होंगे, कितनी गेंदों में से लाल गेंद निकलेंगी, तीन गेंदें ही हमारे पास लाल गेंदों को निकालने के लिए, तो तीन आ गई। बटे में क्या कहता है सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम कितने हैं, आठ ही गेंदों में से तो निकलेंगे तो आठ, तो यही आपका आंसर आ गया है। सेकंड पार्ट में क्या कहता है ये, सेकंड पार्ट में कहता है लाल नहीं होगी, लाल नहीं होगी मतलब लाल नहीं होगी का मतलब क्या होगा, लाल गेंद न निकलने की प्रायिकता। देखो बच्चों लाल गेंद नहीं है, लाल गेंद नहीं है तो इसका मतलब क्या है, काली गेंद ही होगी, ठीक है ना। तो हम एक तो सीधा सीधा आंसर लिख सकते हैं पाँच बटे आठ, ठीक है ना। नहीं तो हमें एक बात और पता है कि किसी भी घटना के होने और न होने की दोनों का जोड़ किसके बराबर आता है, एक के बराबर आता है। तो वो भी, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हो। यदि आप इसको एक में से घटा दोगे तो आपके पास लाल गेंद न निकलने की प्रायिकता भी तब भी आ जाएगी, आप इसको एक में से घटा भी सकते हो। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो लाल गेंद न निकलने की प्रायिकता बराबर हो सकती है एक माइनस तीन बटे आठ के। तब आप एल सी एम लोगे आठ, तो आठ माइनस तीन किसके बराबर आ जाता है, पाँच बटे आठ के, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं अब। एक डिब्बे में पाँच लाल कंचे, एक डिब्बा है हमारे पास, एक बॉक्स है, ठीक है ना। एक बॉक्स में क्या है हमारे पास, पाँच लाल और आठ सफ़ेद और क्या है, चार हरे, फोर क्या है, हरे। इस डिब्बे में से एक कंचा यादृच्छिक निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाला गया कंचा लाल हो, लाल है। देखो भाई हम यहाँ पर लिख देते हैं लाल कंचे, लाल कंचे कितने हैं प्यारे बच्चों, तीन। फिर लिखते हैं सॉरी पाँच, लाल कंचे कितने हैं, पाँच। सफ़ेद कंचे कितने हैं, आठ। और हरे कंचे कितने हैं हमारे पास, चार। तो कुल कंचे कितने आ गए, कुल कंचे हमारे पास पाँच और आठ तेरह और चार सत्रह कंचे, ठीक है ना। तो सबसे पहले प्रायिकता का यहाँ पर सूत्र लिखेंगे। सूत्र क्या होता है हमारे पास? अनुकूल परिणामों की संख्या बटे सभी संभावित परिणाम, है ना। फिर लाल कंचा निकलने की प्रायिकता, लाल कंचा निकलने की प्रायिकता। तो बच्चों लाल कंचे कितने हमारे पास? पाँच, और कुल कंचे कितने हमारे पास? सत्रह। फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट में क्या पूछता है? सफेद है कि सफेद कंचा निकलने की प्रायिकता। सफेद कंचे कितने हैं? आठ हैं, तो आठ बटे सत्रह। उसके बाद थर्ड पार्ट की बात करते हैं। थर्ड पार्ट में क्या कहता है? हरा नहीं है, हरा कंचा न निकलने की प्रायिकता, ठीक है ना, पी से ही डिनोट कर लेता हूँ प्रायिकता को। हरा कंचा न निकलने की प्रायिकता, जो कंचा जो हरा नहीं है, क्या नहीं है? हरा नहीं है, मतलब हरा नहीं होना चाहिए। इसका मतलब या तो कंचा लाल निकलेगा या फिर कंचा सफ़ेद निकलेगा। तो कितने हो गए हमारे पास? आठ और पाँच तेरह कंचे में से निकल सकता है, और टोटल कंचे कितने हमारे पास? सत्रह कंचे। ठीक है प्यारे बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर टेन को करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में क्या कहते हैं ये, एक पिग्गी बैंक में पचास पैसे के सौ सिक्के, क्या कहते हैं? पचास पैसे के, पचास पैसे के सिक्के कितने हैं? सौ। एक रुपए के सिक्के, एक रुपए के कितने हैं? पचास। और दो रुपए के, दो रुपए के सिक्के हमारे पास बीस, ठीक है ना। और पाँच रुपए के कुल कितने सिक्के हैं? पाँच रुपए के सिक्के हमारे पास, पाँच रुपए के दस सिक्के हैं हमारे पास। तो पहले हम यहाँ पर कर लेते हैं कि टोटल सिक्के कितने हैं हमारे पास, या फिर कुल सिक्के, है ना। कुल सिक्के कितने हैं हमारे पास? एक सौ अस्सी।
कुल सिक्के कितने आ गए? एक सौ अस्सी सिक्के आ गए, ठीक है। तो अब आप देखिए पचास पैसे का होगा, मतलब अब हम यहाँ पर प्रायिकता का एक बार फॉर्मूला लिखेंगे। प्रायिकता का सूत्र क्या है हमारे पास? अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर में अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम। देखो अनुकूल परिणामों की संख्या, अब सबसे पहले पूछ क्या रहा है वो देखते हैं। पचास पैसे का होगा, पचास पैसे का सिक्का निकलने की प्रायिकता, पचास पैसे का सिक्का निकलने की प्रायिकता, पचास पैसे के कुल कितने सिक्के हैं? सौ, और कुल कितने सिक्के हमारे पास? एक सौ अस्सी। तो इनको काट देते हैं, दो पे पाँच और दो पे नौ, जीरो से जीरो हमारे पास कट गया था, तो पाँच बटे नौ किसके प्रायिकता आ गई हमारे पास? ये पचास पैसे का सिक्का निकलने की प्रायिकता। फिर पूछ रहा है पाँच रुपए का नहीं होगा, पाँच रुपए का सिक्का न निकलने की प्रायिकता। देखिए जो सिक्का है वो पाँच रुपए का नहीं होगा, मतलब ये वाला सिक्का हमें नहीं चाहिए, ठीक है ना। बाकी सभी में से तो कोई भी हो सकता है, मतलब वो सौ पचास पैसे का भी हो सकता है, वो एक रुपए का भी हो सकता है, या फिर वो दो रुपए का निकल जाए। तो कुल कितने सिक्के बचते हैं हमारे पास? एक सौ सत्तर सिक्के, है ना। और कुल सिक्के कितने हमारे पास? एक सौ अस्सी। तो जीरो से जीरो कट जाता है, सत्रह बटे अट्ठारह इसकी क्या आ जाती है? प्रायिकता आ जाती है प्यारे बच्चों। Thanks for watching my video. तो क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या कहता है, गोपी अपने जल जीव कुंड के लिए एक दुकान से मछली खरीदती है। दुकानदार एक टंकी जिसमें पांच नर मछली और आठ मादा मछली हैं में से एक मछली यादृच्छ उसे देने के लिए निकालती है। इसकी क्या प्रायिकता है कि निकाली गई मछली नर मछली होगी। देखो बच्चों, हम सबसे पहले देखते हैं कि नर मछली कितनी है इसमें। नर मछली क्या है? नर मछली हमारे पास पाँच, ठीक है ना। मादा मछली, मादा मछली कितनी है? आठ। तो कुल मछलियाँ कितनी होगी हमारे पास? कुल मछली हमारे पास होगी तेरह, है ना। अब आपको पता है कि प्रायिकता का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास। प्रायिकता का सूत्र होता है अनुकूल परिणामों की संख्या अनुकूल परिणामों की संख्या अपॉन में सभी संभावित परिणाम, ठीक है ना। तो अनुकूल परिणाम हमें किसकी प्रायिकता निकालनी है, निकाली गई मछली नर मछली होगी, तो नर मछली निकलने की प्रायिकता, नर मछली निकलने की प्रायिकता। देखो बच्चों, अब नर मछली कितनी है हमारे पास, पाँच, कुल कितनी मछलियों में से निकलेगी, तेरह में से, तो पाँच बटे तेरह ही इसका क्या आ जाता है, आंसर आ जाता है। तो पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, संयोग के एक खेल में एक तीर को घुमाया जाता है जो विश्राम में आने के बाद संख्याओं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ में से किसी एक संख्या को इंगित करता है। इंगित का मतलब क्या है कि ये जो तीर है वो कहीं पर आकर के रुकता है। तो ये यदि ये सभी परिणाम संप्रायिक है, संप्रायिक क्या होते हैं, जिसके आने की संभावना बराबर होती है, जिन सभी परिणामों को आने की संभावना बराबर होती है वो ऐसे परिणामों का क्या कहते हैं, संप्रायिक। तो इनकी क्या, इसकी क्या प्रायिकता है कि यह तीर इंगित आठ को करेगा, कि यह जो तीर है जा करके आठ पर अटक जाएगा, इसकी क्या प्रायिकता है। देखो प्यारे बच्चों, कुछ बच्चे इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं इसमें, तो सभी मतलब यहाँ पर सब सबसे ज़्यादा हमारे पास जो परिणाम है वो क्या होंगे, ठीक है ना। तो टोटल केसेस मतलब सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम वो कितने होंगे, आठ हैं, तो आठ ही हो सकते हैं सबसे ज़्यादा हमारे पास परिणाम जो है, ठीक है ना। तो अब आप देखिए जो एरो है, ये जो तीर है, यदि ये आठ पे जाकर के अटकेगा तो देखिए ये इतने स्थान को घेर सकता है, इतने बड़े स्थान को। तो ये इसमें इस प्रकार कितने निशान हैं, आठ, ठीक है ना। तो ये तो एक को ही घेर रहा है, इतने इतने पार्ट को ही घेरेगा, है ना, इतने ही पार्ट को घेरेगा। तो इसका मतलब ये कितने पार्ट को घेरेगा, एक हिस्से को घेरेगा, कितने में से, आठों में से, ठीक है ना। कई बच्चे इसमें क्या करते हैं कि आठ को करेगा तो आठ बटे आठ, नहीं बच्चों, यदि ये छः को कहता कि छः को इंगित करेगा तब भी इसका आंसर क्या आता, देखो छः भी क्या है, इसका एक ही हिस्सा घेरा है तो एक बटे आठ ही तब भी इसका आंसर आता। तीन को इंगित करता तब भी इसका उत्तर एक बटे आठ ही आता, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है, आठ को करेगा, आठ को इंगित करने की प्रायिकता, ठीक है ना। तो पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, अनुकूल परिणाम, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम। तो प्यारे बच्चों हमारे पास अनुकूल परिणाम कितने हैं, एक, और टोटल परिणाम कितने हमारे पास आठ, तो यही इसका क्या आ गया, आंसर आ गया। सेकंड पार्ट पे चलते हैं। एक विषम संख्या को इंगित करेगा, विषम संख्याएँ, विषम संख्याएँ वो संख्याएँ जो दो से पूरी पूरी भाग नहीं होती हैं, तो एक, तीन, पाँच और सात, ये सभी संख्याएँ हैं, तो कितनी है, चार संख्याएँ। क्या है हमारे पास, विषम संख्याएँ हैं। कुल परिणाम कितने हमारे पास, क्या है, आठ है हमारे पास। तो इसका विषम संख्या को इंगित करने की प्रायिकता क्या होगी, तो हमारे पास कुल कितने परिणाम है बच्चों, चार, और कुल कितने परिणाम है, आठ, तो काट देते हैं तो एक बटे दो इसका क्या आ जाता है, आंसर आ जाता है। पार्ट नंबर थ्री पे चलते हैं। क्या कहता है, दो से बड़ी संख्याएँ, तो यहाँ पर लिख देते हैं दो से बड़ी संख्याएँ। दो से बड़ी संख्या कौन सी है, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, ठीक है ना। तो कुल कितनी संख्याएँ होगी, छः संख्याएँ, छः संख्या होगी। तो कुल परिणाम कितने हमारे पास, तो हम सीधा यहाँ पर प्रायिकता लिख देते हैं, किसके आने की, दो से बड़ी संख्या आने की। तो कितनी संख्या है, छः, और कुल परिणाम कितने हैं, आठ, तो छः बटे आठ इसका क्या आ जाता है, आंसर आ जाता है। तो पार्ट नंबर फोर्थ पे चलते हैं अब। इसमें क्या कहते हैं, नौ से छोटी संख्या, तो नौ से छोटी संख्याएँ तो कौन कौन सी हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। तो कुल कितनी संख्याएँ हैं, आठ संख्याएँ। तो प्रायिकता किसकी प्रायिकता है ये, आठ से छोटी संख्या आने की। तो क्या होगा, आठ संख्याएँ हैं और आठ ही हमारे पास सभी परिणाम है, तो कट जाएगी तो एक। देखो बच्चों ये हमारे पास किस प्रकार की घटना होगी, निश्चित घटना होगी, है ना, क्योंकि आठ ही संख्याएँ हैं, आठों में से ही आ सकता है, इसके अलावा तो कुछ आ नहीं सकता है, इसलिए इसकी प्रायिकता क्या होगी, एक आ गई हमारे पास। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या कहता है, एक पासे को एक बार फेंका जाता है, निम्नलिखित को प्राप्त करने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। एक पासे को फेंकने पर कुल परिणाम, एक पासे को फेंकने पर संभव परिणाम कौन कौन से परिणाम आ सकते हैं, हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं हम इसके बारे में। एक आ सकता है, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है ना। इसके अलावा तो कुछ नहीं आ सकता, ठीक है ना। तो अब हम देखते हैं क्या कहता है ये, एक अभाज्य संख्या निकलने की प्रायिकता हमें बतानी है। तो अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं क्या होंगी? सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? दो, फिर तीन और ये पाँच, तीन, तीन संख्याएं हैं, ठीक है ना। अब प्रायिकता का यहाँ पर लिख देते हैं फॉर्मूला, अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम। तो प्यारे बच्चों, अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणाम कितने होंगे हमारे पास अभाज्य संख्या के? तो अभाज्य संख्या निकलने की, अभाज्य संख्या निकलने की प्रायिकता तो कितनी है हमारे पास अभाज्य संख्याएं? तीन, और कुल परिणाम कितने हमारे पास? छः परिणाम थे ना। तीन बटे छः काटने पर कितना आ जाता है? एक बटे दो इसका आंसर आ जाता है आपके पास। अब पार्ट नंबर सेकंड की करते हैं बात, ठीक है ना। पार्ट नंबर फर्स्ट था ये। दो और छः के बीच स्थित कोई संख्या, दो और छः के बीच की संख्याएं कितनी है? तीन, चार और पाँच। देखिए इन्हें ये कहा है कि बीच की, दो और छः को शामिल करने के लिए नहीं कहा है इसने, ठीक है ना। तो हम क्या लेंगे? दो, तीन, चार और पाँच, तो कुल कितनी है? तीन संख्याएं, ठीक है ना। तो दो और छः के, के बीच की संख्या निकलने की प्रायिकता कितनी होंगी? देखिए कुल कितने परिणाम हमारे पास? तीन, और टोटल परिणाम क्या है? छः, तो तीन दूनी छः, तो एक बटे दो इसका आंसर आ जाता है। पार्ट नंबर थ्री पे चलते हैं। इसमें क्या कहता है? एक विषम संख्या, तो विषम संख्याएं कितनी है हमारे पास? विषम संख्याएं, विषम संख्याएं कौन कौन सी हैं? एक, तीन और पाँच, तो तीन संख्याएं। तो अब हम लिख, लिख देते हैं कि विषम संख्या निकलने की प्रायिकता क्या होगी वो? कितनी है हमारे पास विषम संख्याएँ? तीन, और कुल कितने परिणाम हमारे पास? छः, तो काटने पर कितना आएगा? एक बटे दो। ये आपके पास आंसर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हमारे पास ताशों से रिलेटेड है। बावन पत्तों को की अच्छी प्रकार से फेंटी गई एक गड्डी में से पत्ता निकाला जाता है, निम्नलिखित की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। देखिए सबसे पहले क्या करता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में, देखो कुल पत्ते कितने हमारे पास, कुल पत्ते, कुल पत्ते हमारे पास बावन, ठीक है ना। तो लाल रंग का बादशाह निकलने की प्रायिकता ज्ञात करनी है हमें। तो पहले यहाँ पर लिख देते हैं प्रायिकता का सूत्र। प्रायिकता किसे कहते हैं? अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम। तो सबसे पहले क्या कहता है? लाल रंग का बादशाह निकलने की प्रायिकता। तो लाल रंग के बादशाह, लाल रंग के बादशाह, देखो बच्चों हमने पहले डिस्कस किया था आपके साथ कि कुल जो पत्ते हैं हमारे पास वो क्या होते हैं? बावन पत्ते होते हैं। बावन पत्तों में से छब्बीस जो पत्ते होते हैं वो काले रंग के और छब्बीस जो पत्ते होते हैं वो लाल रंग के होते हैं, ठीक है ना। ये ब्लैक और ये रेड। अब छब्बीस में से तेरह तेरह पत्ते हमारे पास होते हैं, ठीक है ना, तेरह तेरह। ये हुक्म और जो चिड़ी होती है वो हमारे पास ब्लैक कलर की होती है और जो ईंट और जो पान है वो हमारे पास रेड कलर की होती है। तो लाल रंग के बादशाह हमारे पास कितने होंगे? देखो दो बादशाह, एक बादशाह इसमें से और एक बादशाह इसमें से, तो कुल लाल रंग के बादशाह कितने हुए? दो। अब हमारे पास कुल पत्ते हैं बावन और लाल रंग के बादशाह क्या हैं? दो। तो लाल रंग का बादशाह निकलने की प्रायिकता, लाल रंग का बादशाह निकलने की प्रायिकता, अनुकूल परिणाम कितने आ गए? दो, और टोटल परिणाम कितने है हमारे पास? सॉरी फिफ्टी टू। तो काट देते हैं, एक बटे छब्बीस इसके उत्तर आ जाता है। तो पार्ट नंबर टू पे चलते हैं। पार्ट नंबर टू में क्या कहता है? एक फेस कार्ड, फेस कार्ड मतलब तस्वीर वाला पत्ता। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं यहाँ पर तस्वीर वाला वाले पत्ते, मतलब फेस कार्ड, ठीक है ना। फेस कार्ड किसको कहते हैं? जिसके ऊपर तस्वीर छपी होती है। तो हमारे पास गुलाम हमारे पास जो पत्ते होते हैं वो गुलाम, बेगम और बादशाह, यही पत्ते ऐसे होते हैं जिनके ऊपर तस्वीर छपी होती है। तो चार गुलाम होंगे, ठीक है ना, एक दो तीन चारों में से चार बेगम होंगे और चार ही बादशाह होंगे, तो कुल कितने पत्ते हो गए फेस कार्ड? बारह। तो तस्वीर वाले पत्ते कितने हो गए? बारह। अब तस्वीर वाला पत्ता निकलने की, तस्वीर वाला पत्ता निकलने की प्रायिकता, अब अनुकूल परिणाम कितने होंगे सोचिए, बारह पत्तों में से ही निकल सकता है। और कुल परिणाम हमारे पास कितने हैं? बावन है, तो चार पे काट देते हैं, चार तीन बारह, चार पे तेरह चौके बावन, तो तीन बटे तेरह हमारे पास क्या आता है, आंसर आ जाता है बच्चों। उसी प्रकार से हमारे पास थर्ड पार्ट पे चलते हैं। अब हम लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता, लाल रंग का, लाल रंग के तस्वीर वाले पत्ते, देखो लाल रंग के कितने होंगे। अब देखिए जो हमारे पास दो गुलाम, दो बेगम और दो बादशाह ही होंगे अब की बार, तो ये कितने हो गए? छः पत्ते, ठीक है ना। और लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता निकलने की प्रायिकता, तो हमारे पास कितने होंगे जिसके ऊपर तस्वीर लगी होती है, तो छः, ठीक है ना, लाल रंग के छः होंगे। और कुल पत्ते कितने हमारे पास? बावन, तो काट देते हैं इनको, तो दो पे काटेंगे तो दो पे दो तीन छः और दो पे छब्बीस दूनी बावन, ठीक है ना। तो जो आंसर आ गया हमारे पास वो क्या आया, तीन बटे छब्बीस, ये हमारे पास क्या है, आंसर आ गया। पार्ट नंबर फोर्थ पे चलते हैं। क्या कहता है, पान का गुलाम, पान का गुलाम कितने होते हैं पान के गुलाम, एक ही होगा। और कुल पत्ते हमारे पास कितने हैं, बावन। पान का गुलाम निकलने की प्रायिकता, पान का गुलाम निकलने की प्रायिकता, तो पान के गुलाम कितने हैं, एक ही है, और कुल पत्ते कितने हमारे पास, बावन, तो यही आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। पार्ट नंबर फिफ्थ की बात करते हैं। फिफ्थ में क्या कहते हैं, हुक्म का पत्ता, हुक्म का पत्ता। तो प्यारे बच्चों आपके पास हुक्म के पत्ते आपको पता है कितने होते हैं, तेरह होते हैं। और हुक्म का पत्ता निकलने की प्रायिकता क्या होगी, हुक्म का पत्ता निकलने की, निकालने की प्रायिकता, निकलने की प्रायिकता।
कुल कितने पत्ते हैं? तेरह, और सॉरी जो हुक्म के पत्ते वो क्या है? तेरह, और कुल पत्ते कितने हैं? बावन। तो तेरह एकम तेरह, तेरह चौके बावन, तो एक बटे चार आपके पास क्या आता है? आंसर आ जाता है। पार्ट, इसका लास्ट पार्ट है हमारे पास, पार्ट नंबर सिक्स, उसमें क्या कहता है? एक ईंट की बेगम, एक ईंट की बेगम, तो ईंट की बेगम कितनी है हमारे पास? एक ही है। ईंट की बेगम, ईंट की बेगम कितनी हुई? एक। तो ईंट की बेगम एक हुई, तो ईंट की बेगम निकलने की प्रायिकता वो क्या होगी? एक बटे बावन होगी हमारे पास, क्योंकि एक ही पत्ता है हमारे पास। ठीक है प्यारे बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कहता है? ताश के पांच पत्तों ईंट का दहला हमारे पास क्या है? एक तो है दम है, बेगम है, बादशाह है, ठीक है ना, और इक्का, और क्या है? इक्का। ठीक है, को अच्छी तरह को पलट करके अच्छी प्रकार फेंटा जाता है। फेंटने का मतलब क्या होता है? तराश मारने से उनको मिक्स कर दिया जाता है। फिर इनमें से यादृच्छिक एक पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि यह पत्ता एक बेगम होगी या एक पत्ता, यह पत्ता एक बेगम का है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं कुल पत्ते। कुल पत्ते कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है ना। और यहाँ पर प्रायिकता का फॉर्मूला लिख देते हैं। प्रायिकता का सूत्र क्या है हमारे पास? अनुकूल परिणामों की संख्या बटे में सभी संभावित परिणाम, सभी संभावित परिणाम। देखो बच्चों, अब हमसे क्या पूछ रहा है, इसकी क्या प्रायिकता, यह पत्ता एक बेगम होगा, तो बेगम निकलने की प्रायिकता, बेगम निकलने की प्रायिकता, बेगम क्या है? एक ही पत्ता हमारे पास, और कुल पत्ते कितने हैं? पाँच, तो इसका आंसर भी क्या आता है? एक बटे पाँच। ये पार्ट नंबर क्या है? फर्स्ट था हमारे पास। सेकंड पार्ट में देखते हैं क्या कहता है। एक बेगम आती है तो उसे अलग रख दिया जाता है। एक बेगम निकल आती है और उसको हम क्या कर देते हैं? अलग रख देते हैं, और एक अन्य पत्ता निकाला जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि दूसरा निकाला गया पत्ता एक इक्का होगा।
देखो एक पत्ता निकल जाता है तो उस और उसको अलग रख देते हैं। पत्ते को अलग रखने पर कुल पत्ते, देखो एक पत्ता हमने अलग रख दिया तो अब हमारे पास कितने बच-, बचेंगे, चार। अब हमें यह और दूसरा पत्ता निकल आता है। अब एक दूसरे पत्ते को हम निकालते हैं, एक इक्का है, इसकी क्या प्रायिकता है, पत्तों में इक्कों की संख्या, पत्तों में इक्कों की संख्या, तो कुल कितने पत्ते, मतलब जो हमारे पास चार पत्ते हैं उनमें इक्के कितने होंगे, एक होगा, ठीक है ना, क्योंकि उसने क्या कहा है कि बेगम निकल आते तो इक्का तो नहीं निकला, तो इक्के की संख्या तो क्या रही, एक रही है। तो प्रायिकता अब हम लिखते हैं, प्रायिकता किसकी प्रायिकता ज्ञात कर रहे हैं, इक्का निकलने की, इक्का निकलने की। तो बच्चों हमारे पास एक तो हमारे पास इक्का है और कुल पत्ते हमारे पास कितने हैं, चार, तो एक बटे चार इसकी क्या होगी, इसका आंसर आ गया, इसकी प्रायिकता हो गई, probability हो गई, ठीक है। अब इसके बी पार्ट पे और चलते हैं, उसमें क्या कहता है, एक बेगम है। अब देखिए शुरुआत में तो ये कह रहा, कह रहा है यदि एक बेगम निकल आती है तो बेगम तो हम पहले ही निकाल चुके हैं और उसको अलग रख चुके हैं, तो अब क्या बेगम इन चार पत्तों में से बेगम होगी, पत्तों में बेगम की संख्या, पत्तों में बेगम की संख्या क्या होगी, जीरो, क्योंकि बेगम तो हमने अलग रख दी थी, क्योंकि एक ही बेगम थी और वही अलग रख दी, तो अब हमारे पास बेगम की संख्या या बेगम नहीं है, तो इसलिए बेगमों की संख्या क्या रहेगी, जीरो रहेगी। तो बेगम निकलने की प्रायिकता, बेगम निकलने की प्रायिकता तो क्या होगी बच्चों, वो जीरो बटे चार, तो क्या आ जाएगी वो जीरो, ये आपका आंसर होगा।